जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर लोधी और आप देखना शुरू कर चुके हैं free education YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Current Affairs 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और 50 क्वेश्चन को कैसे डिस्कस करेंगे, हमेशा की तरह बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में, ताकि आप क्वेश्चन को पढ़ें और एक बार में क्वेश्चन आसानी से समझ में आ सके। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, पाकिस्तान के तेईसवें नंबर के प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? आप भी अपना आंसर लगा सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तो पाकिस्तान के तेईसवें प्रधानमंत्री बन गए हैं Shehbaz Sharif. C option correct हो जाएगा। हम डिटेल की बात करें तो पाकिस्तान की संसद का नाम क्या है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है ना। तो पाकिस्तान की संसद का नाम है नेशनल असेंबली, और नेशनल असेंबली ने शहबाज शरीफ को पाकिस्तान का नया तेईसवां प्रधानमंत्री चुन लिया है। शहबाज शरीफ ने इमरान खान का स्थान लिया है और शहबाज शरीफ जो हैं ये पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के भाई हैं। शहबाज शरीफ जो हैं ये पाकिस्तान में एक पंजाब प्रांत है, तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के ये तीन बार सीएम रह चुके हैं। इनकी पार्टी का नाम क्या है? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इनकी पार्टी का नाम है। भारतीय राज्य जो पंजाब है, ठीक है, तो इस भारतीय राज्य पंजाब में इनका एक पुश्तैनी गांव भी है। नंबर सेकंड क्वेश्चन की बात करें, भारत और किस देश के बीच युद्ध अभ्यास खंजर 2022 का नौवां संस्करण हिमाचल प्रदेश में आयोजित किया गया? कोई भी सैन्य अभ्यास हो, तीन बातें याद रखना है। एक तो युद्ध अभ्यास का नाम क्या है, युद्ध अभ्यास खंजर 2022। इसका जो आयोजन है ये कहां पर किया गया है? हिमाचल प्रदेश के बकलोह में इसका आयोजन किया गया है। ठीक है, दो बातें हो गई कि आयोजन कहां पर किया गया। तीसरी बात आपको याद रखना है कि उसका आयोजन किस किस देश के बीच में किया गया है। तो आयोजन किया गया है अपने देश भारत के बीच में और किर्गिस्तान के बीच में। ठीक है, तीन बातें हो गई। चौथा आपको याद रखना है कौन सा संस्करण है, नौवां संस्करण है, आयोजन कब किया गया है, तो अप्रैल 2022 में इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फास्टर नामक एक सॉफ्टवेयर को किसने लॉन्च किया है? फास्टर नामक सॉफ्टवेयर जो है ये सुप्रीम कोर्ट के पूर्व सीजेआई एन वी रमना ने लॉन्च किया। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस सॉफ्टवेयर से क्या होगा, तो जो अदालती कामकाज होते हैं, ठीक है, उनमें तेजी आ सकेगी इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से। ठीक है, एन वी रमना की बात कर लेते हैं, ये कौन से नंबर के सीजीआई हैं, तो ये अड़तालीसवें नंबर के सीजीआई हैं। ठीक है, उनचासवें नंबर की बात करेंगे, कौन थे? यू यू ललित थे। हम बात करेंगे वर्तमान में कौन है, तो वर्तमान में है डी वाई चंद्रचूड़, और डी वाई चंद्रचूड़ ये कौन से नंबर के सीजीआई हैं, तो ये पचासवें नंबर के सीजीआई हैं। ओके, इस प्रकार से आपको पढ़ना है क्रम से, सभी चीजें आपको पता रहना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट से आंसर लगाइए। तो दोस्तों विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस 10 सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है। और 2022 में इसकी थीम क्या रही है? तो क्रिएशन होप थ्रू एक्शन इसकी थीम रही है। और दोस्तों एक फैक्ट याद रखना है कि एनसीआरबी की एक रिपोर्ट जारी हुई थी अभी हाल ही में, तो इस रिपोर्ट के अनुसार साल 2021 में भारत में एक लाख चौंसठ हज़ार तैंतीस लोगों ने सुसाइड किया है। नेक्स्ट वन की हम बात करें और नेक्स्ट क्वेश्चन है, oral care brand Dabur red paste के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो फोटो देख के आप लोग समझ गए होंगे कौन बने हैं, Amitabh Bachchan. B option correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा कि किस वायरस के संक्रमण की वजह से देश के कई राज्यों में लाखों मवेशियों की मौत हो गई है। और आप लोग फोटो में भी देख पा रहे होंगे। तो हम केवल वायरस का नाम पूछ रहे हैं। वायरस का नाम क्या है? Capri pox virus. D option correct हो जाएगा। अब दोस्तों इस क्वेश्चन से जुड़े हुए सारे इंपॉर्टेंट फैक्टों को हम कवर कर लेते हैं। दोस्तों कैप्री पॉक्स वायरस को लंपी वायरस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, इसको लंपी वायरस के नाम से भी जाना जाता है। इससे होने वाली बीमारी को क्या कहा जाता है? लंपी स्किन डिसीज इसको कहा जाता है, एलएसडी इसको शॉर्ट में कहा जाता है, या फिर ठेलेदार त्वचा रोग भी इसको कहा जाता है। ये जो लंपी वायरस है ये केवल मवेशियों में असर दिखाता है, ठीक है। ये वायरस कहाँ से आया? तो ये वायरस जो है ये अफ्रीका से अपने देश में आया है और इसके उपचार के लिए केंद्र सरकार के द्वारा वैक्सीन भी उपलब्ध कराई गई है। वैक्सीन का नाम क्या है? गोट पॉक्स वैक्सीन, ठीक है। तो ये चार पांच बातें जो मैंने आपको बताई हैं ये आपको जरूर याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। और दोस्तों यदि आपको इसी प्रकार से डिटेल में करंट अफेयर्स पढ़ना है, इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पढ़ना है, वही करंट अफेयर्स पढ़ना है जो कि आपके एग्जाम में आएगा, तो पूरे साल की करंट अफेयर्स की अपडेट ई बुक लॉन्च हो गई है। इस ई बुक में जनवरी 2022 से और आज तक का अपडेट करंट अफेयर्स मिल जाएगा। हम बात करें कि कितने टॉपिक रहेंगे तो 55 से ज़्यादा वही टॉपिक ऐड किए गए हैं जहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इन टॉपिक के अलावा 1800 से ज़्यादा डिटेल एमसीक्यू मिल जाएंगे। हम बात करें कि टोटल क्वेश्चन कितने रहेंगे डिटेल में, तो टोटल 4000 से ज़्यादा क्वेश्चन आपको हमारी इस ई बुक के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यदि आप चाहते हैं एग्जाम में सिलेक्शन लेना, एग्जाम की खोपड़ी में छेद करना, तो हमारी एक साल की ई बुक को ज़रूर बाय कर लें। और यदि आपको पिछले दो सालों का करंट अफेयर्स पढ़ना है तो आप हमारी सेकंड वाली ई बुक को बाय कर लें। दोनों ई बुक का लिंक कहाँ पर मिलेगा? इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। एक बार ई बुक को बाय करने के बाद जब भी आप स्टडी करेंगे तो आप भी कहेंगे वाह सर क्या मेहनत करी है, पूरे यूट्यूब पर सबसे बेस्ट ई बुक है हमारी। यदि आपको ई बुक को बाय करने में, खरीदने में किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर है छियानवे तीस बयासी चौरानवे चौंसठ, इस पे आप व्हाट्सएप के माध्यम से कांटेक्ट कीजिए, आपको ई बुक उपलब्ध कराई जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो तीन लोगों को सम्मानित किया गया है, प्रकाश पादुकोण, एस एम कृष्णा और N R Murthy. D option correct हो जाएगा, उपर्युक्त सभी को सम्मानित किया गया है। हम सारे इंपॉर्टेंट फैक्टों की बात कर लेते हैं तो कर्नाटक के पूर्व सीएम हैं एस एम कृष्णा और इंफोसिस के संस्थापक हैं एन आर नारायण मूर्ति और पूर्व बैडमिंटन खिलाड़ी हैं प्रकाश पादुकोण। इनको केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। दोस्तों कैंप केम्पेगौड़ा अवार्ड जो है ये कर्नाटक सरकार के द्वारा इसी साल स्थापित किया गया है। तो इन तीनों को पहला केम्पेगौड़ा अवार्ड दिया गया है। ओके दोस्तों, ये जो पुरस्कार है ये बेंगलुरु शहर के वास्तुकार केम्पेगौड़ा की पाँच सौ तेरहवीं जयंती के उपलक्ष्य पर उनको सम्मान देने के लिए शुरू किया गया है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो सही आंसर हो जाएगा नितिन गुप्ता बने हैं। और नितिन गुप्ता की बात करें तो इन्होंने संगीता सिंह का स्थान लिया है। सीबीडीटी की बात करेंगे तो central board of direct tax इसका फुल फॉर्म होता है। और सीबीडीटी जो है ये वित्त मंत्रालय में राजस्व विभाग का एक हिस्सा है। इसकी स्थापना उन्नीस में हुई थी। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 29 जून 2022 को देश भर में सोलहवां राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस किस थीम के साथ में मनाया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा सतत विकास के लिए डेटा। हम डिटेल की बात कर लेते हैं तो सोलहवां राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस जो है ये 29 जून 2022 को मनाया गया। किस थीम के साथ में? तो सतत विकास के लिए डेटा थीम के साथ में ये मनाया गया। और दोस्तों ये जो दिवस है ये प्रसिद्ध सांख्यिकीविद प्रोफेसर प्रशांत चंद महान महालनोबिस की जयंती पर मनाया जाता है। कब? 29 जून को। और भारत सरकार ने 2007 में प्रतिवर्ष 29 जून को ये दिवस मनाने की घोषणा करी थी, घोषणा करी गई थी 2007 में। और प्रोफेसर पीसी महालनोबिस का जन्म 29 जून अठारह सौ तिरानवे को हुआ था और इन्होंने वर्ष 1934 में भारतीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना करी थी। ये जो फैक्ट मैंने आपको बताए हैं इन फैक्टों से सीधा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा पावर सोलर सिस्टम ने पानी पर भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना कहां पर शुरू करी है? सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? केरल के कायमकुलम में। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और याद रखना दोस्तों कि ये किसके द्वारा शुरू करी गई है? तो टाटा पावर सोलर सिस्टम ने ये शुरू करी है। ठीक है, तीन सौ पचास एकड़ में ये शुरू करी गई है। और हम बात करें कि इसकी कैपेसिटी कितनी है तो 101 मेगावाट इसकी कैपेसिटी है। और इससे जो ऊर्जा बनेगी इसका उपयोग कौन करेगा? तो केरल राज्य का बिजली बोर्ड इसका उपयोग करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत भाषा में अनाउंसमेंट करने वाला दुनिया का पहला हवाई अड्डा कौन बन गया है? तो संस्कृत भाषा में अनाउंसमेंट करने वाला दुनिया का पहला हवाई अड्डा जो है ये बन गया है दोस्तों कौन सा? लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। और ये जो लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये बनारस में स्थित है। ठीक है, और ये जो हवाई अड्डा है ये दुनिया का पहला ऐसा हवाई अड्डा बन गया है जहां पर हिंदी, अंग्रेजी के अलावा संस्कृत में भी घोषणाएं करी जाएंगी। अच्छा, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका मुख्य उद्देश्य है संस्कृत भाषा को दुनिया में एक अलग पहचान देना।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वन्य जीवों को दुर्व्यवहार से बचाने के लिए कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो वन्य जीवों को कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है इक्वाडोर। वी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इजराइल के चौदहवें प्रधानमंत्री कौन बने हैं? इजराइल के चौदहवें प्रधानमंत्री एर लेपिड बन गए हैं और एर लेपिड ने नफ्ताली बेनेट का स्थान लिया है। किसका? नफ्ताली बेनेट का इन्होंने स्थान लिया है। अब बात हुई है इजराइल की, तो इजराइल अपने एशिया महाद्वीप में स्थित है, राजधानी है यरूशलेम, करेंसी क्या है? न्यू सेलेक। और यहाँ के नए राष्ट्रपति हाल ही में बने हैं, नाम है इनका इसाक हरगोज, और नए प्रधानमंत्री भी बने हैं, एर लेपिड इनका नाम है। और जो इजराइल की संसद का नाम है उसका नाम है दी नेसेट। तो संसद का नाम भी एग्जाम में पूछा जाता है, इसको भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल 2022 किस राज्य में आयोजित किया गया है? तो दोस्तों छत्तीसवीं राष्ट्रीय खेल जो हैं ये गुजरात में आयोजित किए गए हैं और गुजरात राज्य ने पहली बार राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी करी है। अच्छा, यहाँ से दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे कि छत्तीसवीं राष्ट्रीय खेलों में सबसे ज़्यादा पदक किसने जीते हैं? तो सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं महाराष्ट्र ने। कितने पदक जीते हैं? 140। और यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि राष्ट्रीय खेलों की जो पदक तालिका है इसमें टॉप पर कौन सी टीम रही है? तो टॉप पर रही है सर्विसेज की टीम। क्यों रही है टॉप पर? क्योंकि सर्विसेज की टीम ने टोटल पदक तो जीते हैं 128, जो कि महाराष्ट्र से कम है, लेकिन सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीते हैं, इकसठ गोल्ड मेडल जीते हैं, इसलिए सर्विसेज की जो टीम है ये रही है टॉप पर। चलिए आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व की पहली फिशिंग कैट जनगणना का आयोजन निम्नलिखित में से किस झील में किया गया? विश्व की पहली फिशिंग कैट जनगणना ये अपने देश में हुई है और अपने देश की उड़ीसा की जो चिल्का झील है इस पर हुई है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देख रहे हैं आप क्वेश्चन कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देख रहा है विनोद, ठीक है। चलिए इसके बारे में हम डिटेल को कवर कर लेते हैं। तो ये वर्ल्ड की पहली फिशिंग कैट जनगणना है और ये उड़ीसा की चिल्का झील में आयोजित की गई है। ये जो जनगणना है ये दी फिशिंग कैट प्रोजेक्ट के सहयोग से चिल्का डेवलपमेंट अथॉरिटी के द्वारा करी गई। इस जनगणना के अनुसार इस समय चिल्का झील में एक सौ छिहत्तर मछली पकड़ने वाली बिल्लियां हैं। कितनी? एक सौ छिहत्तर मछलियों को पकड़ने वाली बिल्लियां हैं। दोस्तों फिशिंग कैट जो प्रोजेक्ट है ये है क्या? तो ये जो प्रोजेक्ट है ये मछली पकड़ने वाली बिल्लियों पर दुनिया का सबसे लंबा चलने वाला, कब से? 2010 से चलने वाला अनुसंधान संरक्षण प्रोजेक्ट है। ओके, याद रखना ये जो दुनिया की पहली फिशिंग कैट जनगणना है ये उड़ीसा की चिल्का झील पर करी गई है। ओके, और कितनी बिल्लियां हैं? तो एक सौ छिहत्तर बिल्लियां हैं जिनके माध्यम से मछलियों को पकड़ा जाता है। आप लोग यहाँ पर फोटो में भी देख पा रहे होंगे ये बिल्ली जो है ये मछली को पकड़ रही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष अध्ययन के क्षेत्र में यूएफओ निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूएफओ संबंधित है अज्ञात उड़ने वाली वस्तुओं से। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बारे में हम डिटेल को जानें उससे पहले आप जानो कि ये अज्ञात उड़ने वाली वस्तुएं क्या होती हैं। तो कई बार आप लोगों ने न्यूज़पेपर में, यूट्यूब के किसी वीडियो में, व्हाट्सएप के किसी वीडियो में देखा होगा कि कहीं पर एलियन उड़ रहे हैं, न्यूज़ में भी पढ़ा होगा, कहीं पर कोई विमान उड़ रहा है, कहीं पर कोई गुब्बारा उड़ रहा है। तो इस प्रकार से जो अज्ञात उड़ने वाली वस्तुएं होती हैं इससे संबंधित है यूएफओ। डिटेल की बात करें तो जून 2022 को अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने यूएफओ के अध्ययन के लिए एक स्वतंत्र टीम बनाई है और इस अध्ययन के लिए जो टीम बनाई है इसका नेतृत्व कर रहे हैं खगोलविद डेविड स्पर्गल। ठीक है, ये टीम क्या करेगी? ये देखेगी कि अज्ञात उड़ने वाली वस्तुओं के संबंध में यानी कि यूएफओ के संबंध में सार्वजनिक रूप से कितनी सच्चाई है, कितनी जानकारी सही है। ये टीम ये भी पता लगाएगी कि ये जो अस्पष्टीकृत दृश्य होते हैं इनको समझने के लिए और कितनी जानकारी की आवश्यकता है। ठीक है, तो ये वही है कि समाचार पत्रों में आप लोगों ने इस प्रकार की खबरों को देखा होगा, आए दिन इस प्रकार की खबरें छपती रहती हैं और यहाँ पर कोई प्रमाणिकता सिद्ध नहीं हो पाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत द्वारा वर्ष 2023 में अपना पहला गगनयान मिशन लॉन्च किया जाएगा। ये मिशन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो गगनयान मिशन जो है ये मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन से संबंधित है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जून 2022 को जो पृथ्वी विज्ञान मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इन्होंने कहा है कि भारत वर्ष 2023 में अपना पहला मानव अंतरिक्ष गगनयान मिशन लॉन्च करेगा। गगनयान मिशन क्या है? तो ये इसरो का एक मिशन है और गगनयान शेड्यूल के तहत में तीन उड़ानें निम्न पृथ्वी कक्षा में भेजी जाएंगी और इनमें से पहले दो मानव रहित उड़ानें और एक मानव युक्त अंतरिक्ष उड़ान होगी। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो चीन द्वारा निर्माणाधीन अंतरिक्ष स्टेशन का नाम क्या है? दोस्तों ये जो आईटी के क्वेश्चन होते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के, यहीं से करंट अफेयर्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चाइना के द्वारा बनाया गया अंतरिक्ष स्टेशन, इसका नाम क्या है? इसका नाम है तियागोंग अंतरिक्ष स्टेशन। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। डिटेल की हम बात कर लेते हैं तो जून 2022 को चाइना ने पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे अपने नए अंतरिक्ष स्टेशन के निर्माण को पूरा करने के लिए तीन अंतरिक्ष यात्रियों को रवाना किया है। चीन के द्वारा जो प्रस्तावित अंतरिक्ष स्टेशन का नाम है ये तियागोंग अंतरिक्ष स्टेशन है। ठीक है, और इन तीन अंतरिक्ष यात्रियों को हम बात करें किस यान से भेजा गया है तो सेंझू चौदह अंतरिक्ष यान से भेजा गया है। भेजे गए तीन अंतरिक्ष यात्रियों के नाम की बात करें तो चेन डोंग, दूसरे का नाम है लियो यांग, तीसरे का नाम क्या है काई सुजे जो है ये तीसरे का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने डाक विभाग का एक ई लर्निंग पोर्टल डाक कर्मयोगी लॉन्च किया है। डाक कर्मयोगी जो है ये एक ई लर्निंग पोर्टल है और ये अश्विनी वैष्णव के द्वारा लॉन्च किया गया है। ओके, अश्विनी वैष्णव की बात करेंगे तो ये केंद्रीय संचार मंत्री हैं और इन्होंने नई दिल्ली में डाक विभाग का एक ई लर्निंग पोर्टल डाक कर्मयोगी को लॉन्च किया है। इस पोर्टल पर लगभग चार लाख ग्रामीण डाक डाक सेवकों और विभागीय कर्मचारियों की दक्षता में वृद्धि की जाएगी। ठीक है, अश्विनी वैष्णव ये केंद्रीय संचार मंत्री हैं और ये केंद्रीय रेल मंत्री भी हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के न्यू सीएम की बात करेंगे तो सभी लोगों को पता होगा एकनाथ शिंदे बने हैं। महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? मुंबई है। सीएम है एकनाथ शिंदे शिवसेना पार्टी से और राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारत की आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर पचहत्तर छात्रवृत्तियों की शुरुआत करी है? तो देखिए दोस्तों, यूनाइटेड किंगडम ने, किसने? यूनाइटेड किंगडम ने भारत सरकार की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में यूके में अध्ययन कर रहे भारतीय छात्रों के लिए, जो भारतीय छात्र यूके में अध्ययन कर रहे हैं उनके लिए पचहत्तर प्रकार की छात्रवृत्तियों की शुरुआत करी है यूनाइटेड किंगडम ने। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चूंकि भारतीय छात्रों के लिए ये योजना शुरू करी गई है इसलिए यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। हाल ही में कहाँ दुनिया का सबसे बड़ा जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया पाया गया है? दुनिया का सबसे बड़ा बैक्टीरिया ये कैरिबियन मैंग्रोव में पाया गया है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, हम बात करें कैरिबियन मैंग्रोव दलदल में शोधकर्ताओं ने विज्ञान के क्षेत्र में अब तक का ज्ञात सबसे बड़ा बैक्टीरिया पाया गया है। ये जो बैक्टीरिया पाया गया है इसका नाम क्या रखा गया है? तो थियोमार्गरिटा मैग्निफिका इसका नाम रखा गया है। जो अधिकांश बैक्टीरिया होते हैं वो इतने छोटे होते हैं कि उनको नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता। ठीक है, लेकिन ये बैक्टीरिया इतना बड़ा है कि इसको नग्न आंखों से देखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन बैंक परियोजना स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो महाराष्ट्र जो है ये जीन बैंक परियोजना स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य रखा है? दोस्तों केंद्र सरकार के लक्ष्य हमेशा एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने का जो लक्ष्य है ये केंद्र सरकार ने 2030 तक रखा है। ओके, नेक्स्ट वन की हम बात करें, इसी क्रम में एक और क्वेश्चन है, किस वर्ष तक रेलवे के संचालन में शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा गया है? रेलवे के संचालन में शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य ये भी 2030 तक रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय के द्वारा आज़ादी से अंत्योदय तक अभियान शुभारंभ किया है? आज़ादी से अंत्योदय तक अभियान का शुभारंभ जो है ये ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा किया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आप ये जो फोटो देख पा रहे होंगे, इनका नाम है वजराज वेगज, ठीक है। तो ये किस देश के नए राष्ट्रपति बन गए हैं ये आपको बताना है। अजराज बेगज जो है ये अल्बानिया देश के नए प्रेसिडेंट बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में आयोजित भारतीय सेना की एक टुकड़ी ने एक्स खान क्वेस्ट 2022 अभ्यास में भाग लिया? एक्स खान क्वेस्ट ये जो अभ्यास है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? मंगोलिया में, और इसी में भारतीय सेना की एक टुकड़ी ने भाग लिया है, ठीक है। ये जो अभ्यास है ये बहुराष्ट्रीय शांति अभ्यास है, मंगोलिया में संपन्न हुआ है। 16 देशों की सैन्य टुकड़ियों ने भाग लिया है और इसमें भारतीय सेना का जो प्रतिनिधित्व है ये लद्दाख स्काउट्स के एक दल के द्वारा किया गया है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विश्व के पूर्व नंबर वन खिलाड़ी को दिवालियापन से जुड़े अपराध के मामले में ढाई साल का कारावास की सजा दी गई है? दोस्तों विश्व के नंबर वन खिलाड़ी हैं, इनका ना, ए, नाम क्या है और ये किस देश के हैं? दोस्तों ये जर्मनी के टेनिस खिलाड़ी हैं, ठीक है। इनका नाम क्या है? बोरिस बेकर इनका नाम है। और दिवालियापन से जुड़ा एक अपराध इनके ऊपर चल रहा था और इनको ढाई साल के कारावास की सजा सुनाई गई है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? प्रो कबड्डी लीग 2021-22 का खिताब किसने जीता है? फटाफट से आंसर लगाइए, सही आंसर हो जाएगा दबंग दिल्ली ने, ठीक है। और हम बात करें प्रो कबड्डी लीग 2021-22, इसका आयोजन दिसंबर 21 से 25 फरवरी 2022 तक बेंगलुरु के, कर्नाटक के बेंगलुरु में किया गया। और संस्करण कौन सा था? आठवां। टोटल बारह टीमों ने भाग लिया है। विजेता रही है दबंग दिल्ली और उपविजेता रही है पटना पायरेट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 मई 2022 को पंडित शिव कुमार शर्मा का निधन हो गया है। ये जो शिव कुमार शर्मा हैं ये किस वाद्य यंत्र से संबंधित थे? कौन सा वाद्य यंत्र ये बता बजाते थे? फटाफट से आंसर लगाइए, यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये क्या बजाते थे? संतूर बजाते थे। तो ये कौन थे? संतूर वादक। और याद रखना जो शिव कुमार शर्मा है पंडित जी, ये किस राज्य से बिलोंग करते हैं? तो ये जम्मू कश्मीर राज्य से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चाओं में रहा ब्लू ब्लॉब क्या है? फटाफट से आंसर लगाइए। ब्लू ब्लॉब दोस्तों ये आर्कटिक समुद्री बर्फ के पिघलने को अस्थायी रूप से रोकने की एक विधि है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीआरडीओ के द्वारा विकसित हेलिना क्या है? दोस्तों हेलिना जो है ये डीआरडीओ ने स्वदेश स्वदेश रूप से निर्मित करी है और ये एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और इसका सफल परीक्षण किया गया था 10 अप्रैल को, ठीक है, 10 अप्रैल 2022 को इसका सफल परीक्षण भी हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के किस नदी पर क्वार जल विद्युत परियोजना को मंजूरी दी गई है? क्वार जल विद्युत परियोजना दोस्तों ये जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ा जिले में और चुनाव नदी पर बनाई गई है, ठीक है।
और हम बात करें कि कितने मेगावाट इसकी क्षमता रहेगी, 540 मेगावाट जो है ये इसकी क्षमता रहेगी, ठीक है। और क्वार जल विद्युत परियोजना को अभी मंजूरी दी गई है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष हैं Kamlesh Neelkanth Vyas, C option correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुष्ठ निवारण के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो अवार्ड है ये 21 के लिए दिया गया है, लेकिन अभी 2022 में दिया गया। किसको ये अवार्ड दिया गया है? डॉक्टर भूषण कुमार को। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हम सारे इंपॉर्टेंट फैक्टों की बात कर लेते हैं दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार जो है ये कुष्ठ रोग के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाने और पीड़ित लोगों की देखभाल करने के लिए दिया जाता है। अप्रैल 2022 को तत्कालीन उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने डॉक्टर भूषण कुमार को व्यक्तिगत श्रेणी में और सहयोग कुष्ठ यज्ञ ट्रस्ट है गुजरात का, इसको संस्थागत श्रेणी में अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। ध्यान रखना, व्यक्तिगत श्रेणी में किसको मिला है? डॉक्टर भूषण कुमार को। और संस्थागत श्रेणी में गुजरात का एक सहयोग कुष्ठ यज्ञ ट्रस्ट है, इसको दिया गया है। ओके, दोनों आपको याद रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, परम विशिष्ट सेवा पदक से किसे सम्मानित किया गया है? तो कई बार मैं आपको पढ़ा चुका हूं, भाला फेंक हैं, फेंक खिलाड़ी यानी कि जेवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा को ये पुरस्कार दिया गया है। इसी क्रम में एक और क्वेश्चन मैं कई बार पढ़ा चुका हूं कि हाल ही में किसने स्पोर्ट स्टार एसएस अवार्ड 2022 में स्पोर्टमैन ऑफ द ईयर का पुरस्कार जीता है? ये पुरस्कार भी किसने जीता है? नीरज चोपड़ा ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, विश्व हृदय दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड हार्ट डे कब मनाया जाता है? फटाफट से आंसर लगाइए। 29 सितंबर को यह मनाया जाता है। और थीम, कोई भी दिवस हो थीम जरूर पूछी जाती है, और मैं कोई भी दिवस पढ़ाऊं थीम जरूर पढ़ाता हूं। 2022 की थीम क्या है? हर दिल के लिए दिल का इस्तेमाल करना, ठीक है, 2022 में इसकी थीम रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Formula One race Dutch Grand Prix 2022 का खिताब किसने जीता है? तो डच ग्रैंड प्रिक्स 2022 का खिताब जो है ये मैक्स वेरस्टेपेन ने जीत लिया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। किस देश के हैं ये? तो ये नीदरलैंड के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला निधि ऋण योजना किस राज्य ने शुरू करी है? तो फटाफट से आंसर लगाइए। ऑप्शन सी जो है ये सही आंसर हो जाएगा, राजस्थान ने शुरू करी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने राजपथ और सेंट्रल विस्टा लीन जो कि दिल्ली में है इसका नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा करी है? सही आंसर क्या हो जाएगा? कर्तव्य पथ। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितंबर 2022 में मैरी तूफान ने कौन सा देश प्रभावित हुआ है? मैरी तूफान से जो जापान है ये प्रभावित हुआ। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसी क्रम में एक और क्वेश्चन है कि हाल ही में बंगाल की खाड़ी में आसानी चक्रवात ने दस्तक दी है, इस चक्रवात का नाम आसानी किस देश ने रखा है? दोस्तों इसका नाम रखा है श्रीलंका ने। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सबसे पहले आसानी का अर्थ आप जान लो। आसानी का अर्थ क्या होता है? क्रोध। और ये चक्रवात जो है ये बंगाल की खाड़ी में उठा और इस चक्रवात ने भारत के कई राज्यों को प्रभावित किया है, जैसे कि उड़ीसा को प्रभावित किया है, ठीक है, तमिलनाडु को भी प्रभावित किया है और आंध्र प्रदेश को भी प्रभावित किया है, ठीक है। नाम किसने रखा है? श्रीलंका देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा स्काई का नया नाम क्या हो गया है? तो टाटा प्ले जो है ये टाटा स्काई का नया नाम हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के मियांवाड़ा रेलवे स्टेशन का नया नाम क्या हो गया है? तो महेश नगर हॉल्ट जो है ये मियांवाड़ा रेलवे स्टेशन का नया नाम हो गया है। सिक्किम के जवाहरलाल नेहरू रोड का नया नाम क्या हो गया है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? नरेंद्र मोदी मार्ग। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देश की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा यानी कि रिवर क्रूज सर्विस जो है ये किन दो राज्यों के बीच में शुरू करी जाएगी? सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? उत्तर प्रदेश और असम के बीच में शुरू करी जाएगी। क्योंकि ये देश की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा है इसीलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश और असम राज्य के बीच में ये सेवा शुरू करी जाएगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वर्ष 2022 में फोर्ब्स की एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? फटाफट से आंसर लगाइए। दुनिया में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले जो खिलाड़ी हैं ये अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी बने हैं। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हम डिटेल की बात कर लेते हैं तो फोर्ब्स ने अभी हाईएस्ट पेड एथलीट 2022 की एक सूची जारी करी है और इसमें दुनिया के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ी जो हैं ये अर्जेंटीना के फुटबॉलर लियोनेल मेसी बने हैं, ठीक है। 131 मिलियन डॉलर के साथ में इन्होंने टॉप स्थान हासिल किया है। दूसरे स्थान पर कौन है? अमेरिका के बास्केटबॉल खिलाड़ी लेब्रॉन जेम्स। और तीसरे स्थान पर कौन है? पुर्तगाल के फुट, फुटबॉलर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, ये तीसरे स्थान पर हैं। और इस लिस्ट में भारत में हम बात करें भारतीय खिलाड़ी में तो इकलौते हैं Virat Kohli. Okay, next question और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, फाइव स्टार आप मार्क कर लीजिए इस क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? फटाफट से आंसर लगाइए, सिंथिया रोजनजबेक को सम्मानित किया गया। डिटेल की बात करें तो सिंथिया रोजनजबेक जो हैं ये नासा की जलवायु अनुसंधान वैज्ञानिक हैं, ठीक है। और ये पुरस्कार जो है ये उन वैज्ञानिकों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने भुखमरी को कम करने और वैश्विक खाद्य सुरक्षा को बढ़ाने के लिए महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। ये पुरस्कार कब शुरू किया गया था? 1986 में शुरू किया गया था। और ये जो पुरस्कार है ये डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग के द्वारा शुरू किया गया था। नॉर्मन बोरलाग के बारे में सभी लोग जानते होंगे, ये विश्व में हरित क्रांति के सूत्रधार हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि पहली बार विश्व खाद्य पुरस्कार जो है ये उन्नीस में दिया गया था। किसके लिए दिया गया था? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन के लिए। और डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन भारत में हरित क्रांति के जनक कहलाते हैं। ये जो पुरस्कार है इसको खाद्य और कृषि क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। यदि आप इस प्रकार से पढ़ाई करेंगे तो मैं गारंटी से बोल सकता हूं, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, किसी भी एग्जाम में बैठें, आप उस एग्जाम में अच्छा स्कोर करके आएंगे, एक भी क्वेश्चन आपका मिस नहीं होगा। और दोस्तों मैं आपसे बार बार बोलता हूं, एक बार फिर बोलता हूं कि यदि आप इसी प्रकार से बिल्कुल डिटेल में इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं, वही करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं जो कि आपके एग्जाम में छपा मिलेगा, तो हमारी अपडेट ई बुक लॉन्च हो गई है। पूरे यूट्यूब पर सबसे बेहतरीन ई बुक है हमारी। इस ई बुक में सभी टॉपिक मिलेंगे डिटेल में पचपन से ज़्यादा, ठीक है। तो घंटों का काम होगा, मिनटों में कितने वीडियो देखेंगे यूट्यूब पर, कितने वीडियो हैं, तो आप कम समय में पढ़ाई करें ई बुक के माध्यम से, ठीक है। जनवरी 2022 से आज तक की अपडेट ई बुक है, पिछले एक साल का करंट अफेयर्स है और पिछले दो सालों का करंट अफेयर्स यदि आपको पढ़ना है तो आप हमारी सेकंड वाली ई बुक को बाय कर सकते हैं। दोनों वाली ई बुक का लिंक कहां पर मिलेगा? इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। विनय समरस योजना को किस राज्य की सरकार के द्वारा शुरू करा गया है? आपके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आई होप आपको सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो, मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में, भाई बहनों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें। इसी प्रकार के हम कंटिन्यू वीडियो डालते रहते हैं, तो रोज़ाना वीडियो देखने के लिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकें। 2022 कंप्लीटली करंट अफेयर्स देखने के लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करें, क्योंकि हम वीडियो कम बनाते हैं लेकिन बेहतरीन बनाते हैं, ठीक है। तो हमारे पुराने वीडियो देखें, प्लेलिस्ट को विजिट करके, प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी आई बटन में या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में, या फिर अभी आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे होंगे तीन वेरी यूजफुल वीडियो, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। तो थैंक यू दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ में। आप भी हमें टॉपिक सजेस्ट कर सकते हैं। तब तक के लिए मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, अपना, अपने माता पिता सबका खूब ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।